ओम शांति, आप सबका स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं नौ अगस्त के ईश्वर वरदान की, जहां परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम बेफिक्र बादशाह बन जाएं और जो भी हम चाहते हैं अपने जीवन में प्राप्त करने के लिए, मतलब कि छोटे से छोटा काम हो चाहे बड़े से बड़ा कार्य हो, उसमें हम सफलता पा लें। तो ये सफलता पाने का एक ही तरीका है और वो तरीका है कि हम हर चीज़ में उस शक्ति से, उस परमात्मा को कहें शक्ति या उनको करें एनर्जी कहें, उससे हम कनेक्टेड हो जाएं। तो देखें परमात्मा कहते क्या हैं, अपनी निश्चित स्थिति जिसमें कि हम ज़्यादा चिंता नहीं करते, उस स्थिति द्वारा श्रेष्ठ टचिंग के आधार पर कार्य करने वाले सफलतामूर्त भव। कोई भी कार्य करते सदा स्मृति रहे कि बड़ा बाबा बैठा है। अब हम ज़्यादातर हम क्या होता है, हम अपने आप को अकेला समझते हैं, मेरे को ही करना है सब कुछ, मेरे को ही ताकत लगानी है, मुझे ही फोर्स करना है, मुझे ही अचीव करना है सब कुछ। तो लेकिन परमात्मा कहते हैं जब तुम अकेले हो जाते हो तब उस समय तुम्हारे अंदर बॉडी कॉन्शियस, शरीर का भान आना शुरू होता है। आपको लगता है कि हम कैसे कर पाऊँगा, मेरे पास धन की कमी है, मेरे पास में अच्छे शारीरिक मेरे अच्छी लुक्स नहीं हैं, या मेरे पास में कपड़े नहीं हैं, मेरे पास में अच्छा घर नहीं है, गाड़ी नहीं है मेरे पास में। हम कितने सारे नहीं है नहीं है लगा देते हैं। परमात्मा कहते हैं कि ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो हमें रोक देती हैं, इस फिज़िकल वर्ल्ड में हमारे सामने स्पीड ब्रेकर्स ला देती हैं और कभी कभी तो सामने दीवार ला देती हैं। लेकिन जब हम कहते हैं कि मेरा बाबा मेरे साथ है, बाबा मीन्स वो एनर्जी, वो ताकत, वो एनर्जी जिससे कि हम फिज़िकल वर्ल्ड में नहीं हैं, हम एक नॉन फिज़िकल वर्ल्ड से कनेक्ट हो जाते हैं और हम उस समय थॉट वर्ल्ड में, थॉट एनर्जी वर्ल्ड में हम आ जाते हैं, जो कि हम मेडिटेशन के थ्रू करते हैं और उसके अंदर हमारे पास में सारे आंसर्स मिल जाते हैं हमें। हम एक वेव फील्ड से कनेक्ट हो जाते हैं और वो वेव फील्ड है आपके संकल्पों की वेव फील्ड, जो कि सारे चारों तरफ चल रही है। जैसे कि आप एक एंटीना को देख सकते हो लेकिन आप उस वेव फील्ड को देख नहीं सकते। उस वेव फील्ड को कनेक्ट होने के लिए आपके पास में एक इक्विपमेंट होना पड़ेगा, लेकिन आपके पास वो इक्विपमेंट यही है, यहाँ अंदर ही वो इक्विपमेंट है। इस आत्मा को ही हम उस इक्विपमेंट को कहते हैं जो कि आपके भ्रकुटी में है, आपके ब्रेन के नीचे है वो एग्जैक्टली वो इक्विपमेंट, जो कि नॉन फिजिकल इक्विपमेंट, और वो उसके अंदर ताकत है कि वो एक नॉन फिजिकल दुनिया से कनेक्ट हो सकता है। जब हमें आंसर्स नहीं मिलते इस फिजिकल वर्ल्ड में, आंखों से दिखते हुए आंसर्स नहीं मिलते, कानों से सुनते हुए आंसर्स नहीं मिलते हमें, तो हमें उस समय नॉन फिजिकल वर्ल्ड से कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी होता है, जिसको कहते हैं मेडिटेशन। नॉन फिजिकल वर्ल्ड से कनेक्ट होना हो सकता है बहुत बड़ी बड़ी बातें लग रही हो, लेकिन है बहुत सहल सहज और बहुत सरल है ये करना, जो कि अगर हर कोई प्रैक्टिस करना शुरू करे तो स्टार्टिंग में हो सकता है थोड़ा सा दिक्कत हो, क्योंकि हमें वो आदत नहीं है, और आस्ते आस्ते हम उस दिक्कत से आगे बढ़ जाएंगे। तो कोई भी कार्य करते सदा स्मृति रहे कि बड़ा बाबा बैठा है। अब बाबा means creator, father, father of humanity या फादर ऑफ the world या फादर ऑफ क्रिएशन, आप जो भी कहना चाहें। तो स्थिति सदा निश्चिंत रहेगी। इस निश्चिंत स्थिति में रहना भी सबसे बड़ी बादशाही है। कहते हैं ना कि बेफिक्र बादशाह।
आजकल सब फिक्र के बादशाह हैं, बात है कि नहीं सही? सारी दुनिया में हर हर घर में फिक्र है, क्योंकि हम फिजिकल वर्ल्ड में आंसर्स चाहते हैं, फिजिकल वर्ल्ड में हम ताकत लगाते हैं, चाहे चाहे पावर लगा रहे हों, धन की ताकत लगा रहे हों, चाहे कनेक्शंस लगा रहे हों, हम इसको जानते हैं उसको जानते हैं, फोर्स कर रहे हों, हम गलत तरीका अपना रहे हों, मैनिपुलेशन कर रहे हों, मैनिपुलेट कर रहे हों, ताकत लगा रहे हों, लेकिन हम उस कार्य को करते समय जो भी हम कार्य कर रहे होते हैं उसमें हमें सेटिस्फैक्शन मिलती नहीं है, या तो वो हम सक्सेसफुल होता नहीं है, गड़बड़ हो जाती है उसके अंदर। और ये तो परमात्मा कहते हैं कि इसलिए हमारे अंदर क्या होता है, बेफिक्री ख़त्म हो जाती है, हम फिक्र के बादशाह बन जाते हैं। जो फिक्र करने वाले होते हैं उन्हें कभी भी सफलता नहीं मिलती, क्योंकि वह फिक्र में ही समय और शक्ति को व्यर्थ गंवा देते हैं। समय भी जा रहा है, कैसे होगा, कौन करेगा, कब होगा, किससे होगा, और फिर क्या करते हैं, शक्ति सारी चली जानी शुरू होती है हमारे अंदर। ये आत्मिक शक्ति की बात हो रही है। आत्मा अगर सोच सोच के सोच सोच के सोच सोच के थक जाती है तो आत्मिक शक्ति खत्म हो जाती है। जिस काम के लिए फिक्र करते हैं वह काम बिगड़ बिगाड़ देते हैं, क्योंकि हम क्रिटिसाइज़ करते हैं, अरे ऐसे क्यों कर रहे हैं, ऐसे नहीं करना चाहिए था, अरे तुम्हें समझ नहीं आता, ये करो, ऐसे ना करो, उधर जाओ, जल्दी करो, ये सब। तो हम क्या करते हैं, वो जो कार्य होना होता है आराम से उसको हम बिगाड़ देते हैं। फिर परमात्मा कहते हैं लेकिन आप निश्चिंत रहते हो, इसलिए समय पर श्रेष्ठ टचिंग होती है। टचिंग का मतलब क्या है कि वो नॉन फिजिकल वर्ल्ड जो कि पाराभौतिक दुनिया है, उससे हम मेडिटेशन के द्वारा हम जुड़ जाते हैं और हमें पता चल जाता है कि हमें कहाँ होना पड़ेगा, किधर मिलना पड़ेगा, किससे मिलना पड़ेगा, किस समय मिलना पड़ेगा। और सही समय पर हो सकता है कभी कभी वो व्यक्ति आपके पास ही आ जाए, आपको कॉल कर दे, आपसे कॉन्टैक्ट में आ जाए, आपको ही वो सही रास्ता दिखा दे। ये होता है। डॉक्टर सही मिल जाए, इंसान सही मिल जाए, और हम कहते हैं ना कि पता नहीं चांस से मिल गया, चांस नहीं होता ये। ये चीज़ होती है जब आपका समय आता है तो आपकी अंदर अंदर की चेतना जो होती है वो जागृत हो जाती है और आप बाहर आंसर्स ढूंढना बंद कर देते हो। नहीं तो कई लोगों को बहुत समय लग जाता है, लेकिन आप निश्चिंत रहते हो, इसलिए समय पर श्रेष्ठ टचिंग होती है और सेवाओं में सफलता मिल जाती है। चाहे सेवाएं हों, चाहे अपना कार्य हो, चाहे अपना बिजनेस हो, चाहे अपने हेल्थ से रिलेटेड चीज़ हो, किसी भी चीज़ से रिलेशन हो आपका, चाहे आपके रिलेशनशिप्स हों, हर चीज़ में आपको सफलता मिल सकती है अगर आप इस पारभौतिक ऊर्जा से आप कनेक्ट हो जाएं, जिसको हम भगवान कहते हैं, गॉड कहते हैं, अल्लाह कहते हैं, और वो भी हम करते हैं मेडिटेशन के द्वारा। इसके साथ ओम शांति।